हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से T V L coaching इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि दोस्तों आपने थंबनेल देखा ही होगा, जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बिहार I T I और पॉलिटेक्निक पैरामेडिकल के लिए जो सामान्य ज्ञान के टॉप पाँच सौ क्वेश्चन के सेशन को लेकर चले हैं, उसमें का ये टॉप पार्ट जो है पार्ट सिक्स है। इसके पहले हमने जो है हिस्ट्री के सेशन को पूरा कवर किया है और हिस्ट्री में भी जो है एक दो पार्ट और आएंगे और इसमें भी हम हिस्ट्री के और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को देखने वाले हैं। तो ये भी क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और I hope कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और हाँ दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाएगा और आप आसानी से हमारे हर वीडियो को देख पाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन को देखा जाए तो फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि किस शासक के मंत्रिपरिषद को अष्ट प्रधान की संज्ञा दी गई थी। तो आपका ये दोस्तों शिवाजी जो थे उनके मंत्रिपरिषद को अष्ट प्रधान की संज्ञा दी थी। इसमें आठ प्रधान रहते थे, उन सभी के सिफारिश के बाद ही कोई डिसीजन वगैरह लिया जाता था। तो option number C is correct answer of this question हो जाएगा। तो I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि शिवाजी ने अपना राज्य अभिषेक कहाँ किया था। तो शिवाजी ने अपना राज्य अभिषेक जो किया था वो आपका रायगढ़ में किया था। ये वाला ऑप्शन नंबर डी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रायगढ़ आपको रिमेंबर रखना है, याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस जाट को, को जाट का प्लेटो यानी कि अफलातून कहा जाता है। तो ये जो है आपका सी नंबर ऑप्शन यानी कि सूरजमल को कहा जाता है जाट का प्लेटो, जाट का प्लेटो कहा जाता है। तो Surajmal is the right answer of this question हो जाएगा। तो I hope कि ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, बोल रहा है कि गुरुमुखी लिपि के जनक थे। तो गुरुमुखी लिपि के जनक की बात करें यदि तो ये जो है आपका गुरु अंगद थे। गुरु अंगद is the ये जो है आपका राइट आंसर होगा, फादर ऑफ गुरु गुरुमुखी लिपि हो जाएंगे, यानी कि Guru Angad option number B is correct answer हो जाएगा। तो I hope कि ये भी क्वेश्चन आपका समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका थर्टी नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि खालसा सेना की स्थापना तथा पाहुल पर्व का प्रवर्तक थे प्रवर्तक हैं। तो यहाँ पे गुरु गोविंद जो थे यहाँ पे खालसा सेना की स्थापना की थी और पाहुल पर्व का भाई प्रवर्तक किया था, यानी कि पाहुल पर्व भी इन्होंने ही सबसे पहले चलाया था। तो Guru Gobind is the right answer of this question हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका थर्टी वन नंबर यानी कि one hundred thirty one number question पूछ रहा है कि किसने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था तथा लगाया तथा जैकोबिन क्लब जो जैकोबिन क्लब जो था का सदस्य बना। तो इसकी बात करें तो यहाँ पे Tipu Sultan is the right answer हो जाएगा, जो आपका स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था और जैकोबिन क्लब का सदस्य भी थे ये। तो यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तो एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है आपका कि भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की थी। तो भारत में मनसबदारी प्रथा जो है आपका अकबर के द्वारा लाई गई थी। ये एक प्रथा बहुत प्रचलित प्रथा थी उस समय के उस समय के शासनकाल में। तो यहाँ पे Akbar is the right answer of this question हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि भारत में सर्वप्रथम जो है कौन यूरोपीय व्यापारी आया था? तो भारत में सर्वप्रथम यूरोपीय व्यापारी जो आया था वो आपका पुर्तगाली आया था। कब आया था जो दोस्तों? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, और वो भी जो है आपके गोवा के केरल के सॉरी दोस्तों केरल के कालीकट बंदरगाह पे आए थे। केरल के कालीकट बंदरगाह पर सर्वप्रथम आए थे पुर्तगाली, और उसमें कौन आया था आपका? Vasco da Gama. Vasco da Gama जो है आया था, और इसी को आप आपको जाना जाता है कि भारत की खोज इसने ही की थी। तो यहाँ पे option number A is correct answer हो जाएगा। इससे रिलेटेड सभी कॉन्सेप्ट को आपको याद रखना है। चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा आया था, और ये कहाँ आया था? आपका केरल के कालीकट बंदरगाह पे आया था। वहाँ पे जुबरीन नामक एक शासक रहते थे, उन्होंने इसका जो है स्वागत वगैरह, संस्कार वगैरह, स्वागत वगैरह जो भी है वो किया था। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका one hundred thirty four number question बोल रहा है कि भारत आने वाला पहला पुर्तगाली व्यापारी कौन था? तो यहाँ पे आपको हमने बताया था कि पहला पुर्तगाली व्यापारी कौन था आपका वास्को डी गामा हो, हो जाएगा right answer. Option number B is correct answer of this question हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि one hundred thirty five number question है, बोल रहा है कि पुर्तगालियों ने बीजा बीजाय बीजापुर सॉरी दोस्तों यहाँ पे बीजापुर दिया हुआ है, पुर्तगालियों ने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा कब छीना था? तो पुर्तगालियों ने जो है बीजापुर का जो शासक था यूसुफ आदिल, उससे आपका पंद्रह सौ दस ईस्वी में शासन छीन लिया था और गोवा पर कब्जा कर लिया था पूर्ण रूप से। तो यहाँ पे option number C is correct answer हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि जेम्स प्रथम जो का राजदूत जो था जहांगीर के दरबार में आया था। तो जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था जो जहांगीर के दरबार में आया था? तो ये जो है आपका सर थॉमस रो था। सर थॉमस रो जो है राइट आंसर हो जाएगा। सोलह सौ आठ ईस्वी में ये जो है आपका जहांगीर के दरबार में आया था। तो यहाँ पे option number D is correct answer of this question हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर बोल रहा है कि कलकत्ता नगर की नींव किसने डाली थी? तो कलकत्ता नगर की नींव की बात करें तो आपका रॉबर्ट क्लाइव क्लाइव जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। Robert Clive is the right answer of this question हो जाएगा। कलकत्ता नगर की नींव इसी ने डाली थी, यानी कि स्थापना इसी ने किया था। तो यहाँ पे ए नंबर ऑप्शन जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका थर्टी एट नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना आपको याद होगा सोलह सौ ईस्वी में जो है आपका की गई थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। ये जो है आपका अंग्रेजों की एक कंपनी थी, यानी कि ब्रिटेन की एक कंपनी थी जो वहाँ से आई थी भारत में, सिर्फ कंपनी यानी कि कारखाना वगैरह लगाने आई थी। लेकिन ये जो है बाद में चलकर पूरे भारत पर अपना शासन सत्ता जो है कब्जा कर लिया था। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका one hundred thirty nine number question बोल रहा है कि अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच निर्णायक वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? तो वांडीवास का युद्ध की बात करें आप आपका तो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। ये जो है अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था, महा भयानक युद्ध हुआ था। इसमें जो है फ्रांसीसियों की हार हुई और फ्रांसीसियों को अंततः जो है भारत को छोड़कर जाना पड़ा और पूर्ण रूप से जो है अंग्रेज भारत को अपने जो है कब्जे में कर लिए। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि प्लासी का युद्ध की लड़ाई जो है किन दो पक्षों के बीच में हुई थी? तो प्लासी की लड़ाई की बात करें तो सिराजुद्दौला जो है सिराजुद्दौला और अंग्रेज जो है इन दोनों के बीच में हुई थी। और ये जो है काफ़ी निर्णायक ये भी युद्ध हुई थी। आ, कहा जाता है कि ये जब युद्ध ये जो युद्ध हुई थी इसमें यदि पूरे भारतीय एक हो जाते तो अंग्रेज़ों को खदेड़ कर भगा सकते थे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डीमोटिवेट हो गए, यानी कि जो है धर्म से रिलेटेड जो है विवाद उत्पन्न हो गए और अंग्रेज़ों ने धर्म के कारण जो है सिराजुद्दौला को आ, एक एक कर दिया और एक होने के कारण सिराजुद्दौला बुरी तरह अंग्रेजों से पराजित हो गया। तो इस प्रकार option number B is correct answer of this question हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन का one hundred forty one number question बोल रहा है कि प्रारंभ में यूरोपीय व्यापारियों की रुचि किसके व्यापार में अधिक थी? तो यूरोपीय कंपनियों की रुचि जो है आपका प्रथम में मसालों में हुई थी। अब आप बात बात करें मसालों की तो आप जानते हैं कि वा, वास्को डी गामा भी जब प्रथम बार भारत भारत में आया था पुर्तगाल से, तो वो भी जो है आपका मसाला के खोज में ही आया था और यहाँ से अधिक मात्रा में मसाला भी लेके गया था। आ, कहा जाता है कि जब यहाँ से वो मसाला लेकर गया तो एक गुना दाम में ले गया और वहाँ पे जाकर आपका सोलह गुने दाम में बेचा, तो इससे उसको काफ़ी बेनिफिट मिला। तो वो दोबारा पंद्रह सौ दो ईस्वी में जो है फिर आया था भारत। तो यहाँ पे आपको इस सारे कॉन्सेप्ट को याद रखना है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि बंगाल में द्वैत शासन की नींव किसने रखी थी? तो बंगाल में द्वैत शासन की जो नींव रखी थी वो आपका रॉबर्ट क्लाइव द्वारा रखी गई थी। तो option number C is correct answer हो जाएगा। ये ही आपका आंसर आपको एग्जाम में पिक करना होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका one hundred forty three number question बोल रहा है कि बंगाल में वही क्वेश्चन है दोस्तों, लॉर्ड क्लाइव जो है आपका राइट आंसर यहाँ पे नहीं सर दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है। यहाँ पे बंगाल से द्वैत शासन को किसने समाप्त किया पूछ रहा है। तो द्वैत शासन को समाप्त करने वाला जो है आपका वारन हेस्टिंग था, वो जो है आपका बंगाल से द्वैत शासन को समाप्त किया था। तो Warren Hastings is the right answer of this question हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि प्लासी की लड़ाई जो है आपका किन दो पक्षों के बीच में हुई थी? तो अभी आपने देखा था प्लासी की लड़ाई जो है आपका सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच में हुई थी। सॉरी दोस्तों, ये दो जो दोस्तों ये थोड़ा सा क्वेश्चन रिपीट हो गया है यहाँ पे, सो पी डी एफ बनाने में थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। तो यहाँ से हम लोग को देखना है एक सौ चौवालीस से देखा देखना है। तो एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो कलकत्ता कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना जो आपका सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी और कहा जाता है कि यही सबसे पहला जो है उच्च न्यायालय था भारत का। तो यहाँ पे option number C is correct answer of this question हो जाएगा। तो चलिए one hundred forty five number question देख लेते हैं। बोल रहा है कि सहायक संधि जो है, सहायक संधि किसने लागू की थी? तो बात करें सहायक संधि की, तो सहायक संधि जो है आपका लॉर्ड वेलेजली द्वारा लाई गई थी। Option number A is correct answer हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य कौन था? तो सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला राज्य जो था आपका हैदराबाद था। हैदराबाद सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला प्रथम राज्य था। तो Hyderabad is the right answer of this question हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है हैदराबाद आपको राइट आंसर के रूप में याद रखना है। सहायक संधि पर प्रथम बार वो हस्ताक्षर किया था। Option one hundred forty seven number question देखते हैं। तो बोल रहा है कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। तो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो है आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक था। Option number C is correct answer हो जाएगा। इसी को आपको याद रखना है। प्रथम गवर्नर जनरल भारत का लॉर्ड विलियम बेंटिक हो जाएगा। One hundred forty number forty eight number question बोल रहा है कि सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को प्राप्त है? तो सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय जो है आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक को जाता है और इन्होंने ही जो है सती प्रथा को समाप्त किया था। यानी कि सती प्रथा का मतलब जो है आपका महिलाएं जो थी, महिलाओं को पति जो यदि मर जा डेथ कर जाते थे उनके रहते हुए भी, तो महिलाओं को उनके साथ जो है चिता पर जलना पड़ता था। तो इसको आपने यहाँ पे लॉर्ड विलियम बेंटिक ने समाप्त किया। उसके बाद से जो है महिलाएं जलना बंद कर दी गई, यानी कि महिलाओं को जलाना बंद कर दिया गया, उनको भी जो है उनके साथ जाने के प्रति रोक लगा दी गई। तो यहाँ पे option number D is correct answer हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि समाचार पत्रों से संबंधित प्रतिबंधित प्रतिबंध हटाने के का श्रेय किसे प्राप्त है? यानी कि समाचार पत्रों पर जो प्रतिबंध लगाया गया लगाया गया था उसको हटाने का श्रेय किसे जाता है? तो आपका चार्ल्स जो है चार्ल्स जो है मेटकॉफ जो है राइट आंसर हो जाएगा। Option number B is the right answer of this question हो जाएगा। इसको आपको याद रखना है। तो चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है एक सौ पचास और आज का इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। बोल रहा है किस गवर्नर जनरल ने व्यापक सिद्धांत जो है का प्रतिपादन किया था? तो यहाँ पे आपका option number C Lord Dalhousie is the right answer हो जाएगा। ये जो है आपका व्यापक सिद्धांत को का प्रतिपादन किया था, लाया था। तो यहाँ पे option number C Lord Dalhousie right answer हो जाएगा। तो इसको आपको याद रखना है। और ये जो है आपका twenty five number twenty five question था इसमें इसमें भी तो ये भी जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के भी से। तो I hope कि आप इस वीडियो को अच्छी तरह देखे होंगे और इससे कुछ बेनिफिट लिए होंगे और इससे आपको कुछ बेनिफिट वगैरह मिला होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके ही जाइएगा, ताकि आने वाले और भी वीडियो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं।
और उससे जो है आपको लाभ मिलेगा और आप आसानी से हमारे हर वीडियो को देख पाइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। और हाँ दोस्तों, एक आवश्यक सूचना आपको बताते चलें कि आज जो है आपका मैट्रिक का रिजल्ट साढ़े बारह बजे यानी कि साढ़े बारह बजे आज दिन में ही जो है साढ़े बारह पी एम में जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। Bihar B S E B board द्वारा अभी सूचित किया गया है, कल ही सूचित किया गया था ट्विटर हैंडल के द्वारा, यानी ट्विटर पर B S E B board ने ट्वीट किया था कि जो है आज की तारीख यानी छब्बीस तारीख को साढ़े बारह बजे जो है आपका टेंथ रिजल्ट को जारी कर दिया जाएगा। तो ये सूचना जो है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था, इसलिए हमने सोचा कि थोड़ा सा इसी वीडियो में जो है आपको बता दिया जाए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।